Hello everyone, welcome back to my YouTube channel और मैं हूं azfar khan. So guys, in today's video I will share with you that how you can prepare for CA from class 11th और 12th. I know आप सब इस वीडियो का बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्कूल के स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने सपना देख लिया है कि उनको करनी है तो सिर्फ CA ही, उनको सिर्फ CA ही बनना है। वो जानना चाहते हैं कि कैसे जल्दी से जल्दी वो अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकें, है ना, ताकि जल्दी से वो CA जो इनिशियल है अपने नाम के आगे लगा सकें। इस वीडियो में आपको काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा, तो बने रहना इस वीडियो में और इस वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित हो। चलिए इसी के साथ स्टार्ट करते हैं। So the first thing is that can we do CA with class 11th और 12th? Then the answer is yes. आप क्लास 11th एंड 12th के साथ अपनी CA की तैयारी कर सकते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप 11th एंड 12th क्लास में रहते हुए CA के एग्ज़ाम दे सकें। नहीं, आप सिर्फ तैयारी कर सकते हैं, एग्ज़ाम आप तभी दे सकते हैं जब आपने 12th के एग्ज़ाम दे दिए हों। फॉर एग्जांपल, आपका 12th का एग्ज़ाम था मार्च में, आप मई में या फिर जून अटेम्प्ट में अगर ca foundation के एग्ज़ाम होंगे तब आप एग्ज़ाम दे सकते हैं, लेकिन 12th के एग्ज़ाम में अपीयर होने के बाद ही आप CA के एग्ज़ाम दे सकते हैं, ca foundation के एग्ज़ाम दे सकते हैं। पहले आप सिर्फ तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन आ जाता है, क्या हम रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं 11th एंड 12th क्लास में? यस, आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं ca foundation में after passing your 10th exam. मतलब 10th के एग्जाम आपने पास करे उसके बाद आप कभी भी रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं for the ca foundation. Now इसको कहा जाता है Provisional Registration, क्योंकि ये फाइनल रजिस्ट्रेशन नहीं है। फाइनल आपकी होगी जब आप 12th के एग्जाम में बैठ जाएंगे। अगर आप चाहें कि आप रजिस्ट्रेशन ना कराएं लेकिन तैयारी करना शुरू कर दें, देन वो भी आप कर सकते हैं। आप I C A I dot O R G की वेबसाइट पर जाकर बुक्स की या फिर स्टडी मटेरियल की सॉफ्ट कॉपी डाउनलोड कर सकते हैं एंड उससे अपनी तैयारी करनी स्टार्ट कर सकते हैं। बट स्टिल अगर आप चाहते हैं कि आपको हार्ड कॉपी से ही पढ़ाई करनी है तो डेफिनेटली आप रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए और उसके बाद अपनी तैयारी करना शुरू कर दीजिए। चलो ये तो हो गया कि हम ca foundation की तैयारी क्लास 11 12th से कर सकते हैं, लेकिन करें कैसे, आखिर क्या हमारी स्ट्रेटेजी रहनी चाहिए, किस तरीके से हमको प्रिपरेशन करनी चाहिए। ओके, सो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगी कि स्पेशली अगर आप commerce के स्टूडेंट हैं तो जो commerce में जो सब्जेक्ट्स आपके होते हैं, फॉर एग्जांपल मैथ्स होता है, इकोनॉमिक्स होती है, you know accounting accountancy होती है, ठीक है, ये सारे सब्जेक्ट्स आपके आगे कैरी फॉरवर्ड होते हैं इन ca foundation. यस, तो मैं यहाँ पर ये बात मानकर चलती हूँ कि अगर आप 11th और 12th से CA बनने का सोच रहे हैं, दैट मीन्स आप commerce के स्टूडेंट हैं, तभी आपके दिमाग में ये चीज़ आ रही है, क्योंकि तभी आपने commerce स्ट्रीम चूज़ करी हो, क्योंकि आपको आगे जाकर CA बनना है, ठीक है। तो आपके लिए ये जो रास्ता है काफ़ी आसान रह सकता है, क्योंकि जो आप commerce जो आपने ली है उसमें जो सब्जेक्ट्स आप पढ़ेंगे उसमें से 50 टू 60% जो सब्जेक्ट है ca foundation में आने वाला है। 50 टू 60% सिलेबस आपका ca foundation में भी आने वाला है। तो ca foundation में आपके चार सब्जेक्ट्स होते हैं। First is accounting, second is business laws and VCR, and then third is business mathematics, logical reasoning and statistics, and fourth होता है आपका इकोनॉमिक्स एंड बी सी के का। तो CA foundation में आप जो अकाउंटिंग का सब्जेक्ट पढ़ने वाले हैं ना, सेवेंटी टू एट्टी परसेंट उसका हिस्सा आपका इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में से ही उठ कर आने वाला है। दैट मीन्स यहाँ पर आपको बहुत बड़ा फ़ायदा रहेगा अगर आप एक commerce के स्टूडेंट हैं, ठीक है। वहीं आ, दूसरी जगह जो मैथ्स होगी CA foundation में वो आपकी इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ की I would say कि सिक्सटी परसेंट वाला पार्ट कवर करेगी। सिक्सटी परसेंट आपकी इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ की मैथ्स आएगी इन CA foundation, ठीक है। यहाँ पर स्टेटिस्टिक्स जो कि आप इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में पढ़ेंगे वो भी यहाँ पर आने वाली है। इकोनॉमिक्स भी I would say कि फोर्टी परसेंट आपकी इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ वाली इकोनॉमिक्स ही यहाँ पर आने वाली है। एक जगह जहाँ पर लोगों को डाउट होता है business laws and business studies. CA foundation में बिजनेस लॉज है ना वो बिजनेस स्टडीज़ नहीं है, business studies is completely different. तो वो उस वाले सब्जेक्ट का आपको इतना ज़्यादा फ़ायदा यहाँ पर आकर नहीं होगा। तो बिजनेस लॉज के लिए आपको डेफिनेटली अलग से और ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। बट अदरवाइज़ अगर मैं देखूँ accounting, okay, maths, statistics, economics, ये सब आपकी इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ से उठ के आने वाली है। अगर आप अपने इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में ही कंसेप्ट क्लैरिटी बहुत स्ट्रॉन्ग रखेंगे, बहुत ही स्ट्रॉन्ग बेस बनाएंगे, तो आपको डेफिनेटली ये CA foundation लेवल पर आकर बहुत ही हेल्प करने वाला है। ना कौन सी चीज़ें आप यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं अपनी प्रिपरेशन को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए? ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल जैसे कि मैंने बोला कि आपको ट्राई करना है अपने कंसेप्ट को ज़्यादा से ज़्यादा क्लियर करने के ऊपर, ठीक है। जितने ज़्यादा क्वेश्चंस आ सकते हैं पूछिए अपने टीचर से, अपने you know teacher से, अपने ट्यूटर से पूछिए। जितने ज़्यादा क्वेश्चन आएंगे, जितने ज़्यादा आप you know question को सॉल्व करेंगे, उतना ज़्यादा आपकी हेल्प होगी आगे जाकर। तो जब भी आप इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो और आपके दिमाग में ये भी हो कि मुझे CA भी करनी है, उसको इस तरीके से करना तैयारी को कि हाँ अगर मैं अभी जितनी भी एक्स्ट्रा मेहनत कर रहा हूँ ये मेरी मेहनत वसूल होगी CA foundation लेवल पर जाकर, तो आप और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से तैयारी करेंगे। उसके साथ साथ एक अलग से डाउट रहता है स्टूडेंट्स का कि क्या हम CA foundation की कोचिंग लें अपने इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ क्लास के दौरान ही या नहीं, या फिर हम सेल्फ स्टडी से भी कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं नहीं बोलूँगी कि आप अलग से कोचिंग लीजिए अपने CA foundation के लिए। अगर आप इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में ऑलरेडी उनके सब्जेक्ट्स की कोचिंग ले रहे हैं देन आपको अलग से CA foundation की कोचिंग लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। इसको आप अपनी सेल्फ स्टडी के साथ कवर कर सकते हैं। सो, जैसे कि मैंने कहा that you have to build a strong foundation which obviously requires a strong commitment. Okay, तो जितनी भी नॉलेज हमें स्कूल में, यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में, इवन यूट्यूब वीडियो से मिलती है ना, उसकी रियल एप्लीकेशन तभी होती है जब हम सेल्फ स्टडी करते हैं। एंड सेल्फ स्टडी करने के टाइम पर हम काफ़ी सारी नई चीज़ें सीखते हैं, ओके, एंड उसके साथ साथ काफ़ी सारे हर्डल्स एंड चैलेंजेस को भी फेस करते हैं एंड काफ़ी जगह स्टक भी हो जाते हैं और तब हमें फील आती है कि काश इस वक्त हमारा कोई टीचर होता जो हमें इस वक्त गाइड कर देता। ओके, एंड ऑब्वियसली कोई भी टीचर आपके लिए ट्वेंटी फोर आवर सेवन तो अवेलेबल नहीं होने वाला है। तो इसी इशू को सॉल्व करने के लिए there is a very useful app जिसके बारे में अब मैं आपको बताने वाली हूँ। To make your each and every self study session effective and fruitful, Go and use Filo app. So अब अगर आपको कोई भी टॉपिक समझना है या फिर अपनी क्वेरी का इंस्टेंट सॉल्यूशन चाहिए, then go and use Filo app, where you can connect with expert live tutor within 60 second at any point of the day. And वो आपको आपकी अंडरस्टैंडिंग स्पीड के हिसाब से समझाएंगे। एंड एक one to one learning solution है जिसके थ्रू आप अनलिमिटेड क्वेश्चंस पूछ सकते हैं किसी भी टॉपिक पर। सो, अगर आप बोर्ड के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप Filo ऐप को यूज़ कर सकते हैं। एंड अगर आप तैयारी कर चुके हैं तो यहाँ पर आपको अनलिमिटेड मॉक टेस्ट भी मिल जाएंगे जो कि आप दे सकते हैं। Isn't that amazing? Download the Filo app, link is in the description box, do check that out. तो ये बात हो गई उन सब्जेक्ट्स की जो कि आपके CA foundation and 11th and 12th में कॉमन है। ओके, लेकिन उन सब्जेक्ट्स का क्या जो कि डिफरेंट हैं, for example business laws, BCK, BCR, ये आपके डिफरेंट सब्जेक्ट्स हैं। ओके, ये आपके 11th एंड 12th में नहीं है, तो इसको कैसे तैयार किया जाए ना, इसके लिए आपको सेपरेट टाइम निकालना पड़ेगा। या तो आप डेली एक घंटा इनको दे सकते हैं, या फिर वीकेंड्स पर, या फिर किसी वेकेशन पर आप इन टॉपिक्स के ऊपर तैयारी कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात मैं आपको कहना चाहूँगी कि आप अपनी CA की तैयारी 11th एंड 12th के साथ कर सकते हैं, बट दैट डजेंट मीन कि आप अपने 11th एंड 12th के एग्ज़ाम को साइड में कर दें या फिर उसको प्रायोरिटी ना दें। नहीं, आपको 12th के एग्ज़ाम मतलब बोर्ड के एग्ज़ाम्स को प्रायोरिटी देनी ही पड़ेगी। क्यों? क्योंकि यही तो मार्क्स आपके लाइफ लॉन्ग कैरी फॉरवर्ड होने वाले हैं। CA foundation को आप 6 मंथ्स के लिए स्किप कर सकते हैं, आप आगे पोस्टपोन कर सकते हैं, बट 12th के एग्ज़ाम तो आपके साल में एक ही बार होते हैं ना। और अगर आपने अच्छे से दे दिया तो आपको एक अच्छा रेगुलर कॉलेज भी मिल सकता है, और ऑब्वियसली अगर अच्छा कॉलेज मिलेगा तो आपका आने वाला करियर बहुत अच्छा हो सकता है। सो डेफिनेटली आप CA foundation की तैयारी 11th एंड 12th क्लास से कर सकते हैं, बट प्रायोरिटी में हमेशा आपकी 11th एंड 12th ही होनी चाहिए। ओके, यही मैं आपको एडवाइस करना चाहूँगी। एंड जो कॉमन सब्जेक्ट्स हैं उसको साथ में करिए, जो कॉमन नहीं है उसको थोड़ा सा अलग से टाइम निकाल कर कर लीजिए। और तब भी मैनेज नहीं हो रहा then don't worry, CA foundation के एग्जाम साल में 2 बार होते हैं, 6 महीने बाद फिर से हो जाएंगे, डोंट वरी, कोई ज़्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ेगा आपके करियर पर। Okay, so yes guys, I hope आपको आज की मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी। लगती है देन प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, इसको SHARE करिए, एंड आप चाहें तो मेरे चैनल को SUBSCRIBE भी कर सकते हैं। आप चाहें तो Azfar Nama को भी SUBSCRIBE करिए एंड मुझको इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करिए, मतलब that is up to you, आपको जितना मुझे प्यार देना उतना आप दे सकते हैं। Yes, uh, with this I will meet you in my next video. Till then, bye bye and Allah Hafiz.